आज मेरे हाथ में एक खास ट्रॉफी आफ देख ही पा रहे हैं और ये इसे पाने के लिए बड़ी मेहनत करने पड़ती है और वही मेहनत का नतीजा जिन सक्स को मिला है वो आज हमारे साथ हैं और हम बैठे हैं इंडिया बुक आफ रिकॉर्ड के अंदर तो हम दिखाएंगे क कि ये जो ट्रॉफी मिली है ट्रॉफी के पाने वाले आई बीर का रिकॉर्ड बनाने वाले इंडिया बुक आफ रिकॉर्ड बना ले सक्सित हमारे साथ हैं कि अजारे साथ प्रॉफी के सकते हैं डिकॉर्ट कॉर्ण दॉपूर्ट कर भाएंगे इंडिया बढ़ाज कर दो श्तॉट रख रख मारे स्वारे से लिए जत्रॉब। 21420 1493 kms during 897 roku so congratulations on in fact i have brought some pictures but for some reason कि पर दो सौने सौने लेकिते हुआ है और चाहिश कर दोडने लेकिते लेकिते हैं oh yes that's my state okay this is about my cycling journey and this December I will be 73 and as Ma'am said two years back I got this in 21 November 21 at that time I had done ्पनार, कि अच्छीका प्लावाचिका तके wanna be to record हैं उरके लोख को प्लावा न।ावा कफ में लो ज क shipsनी दौसके K ata practice में 53,000 को प्लावाचिका, अर्छीक, का यह विक्टनार minimum ऑ्लावा, it using a ha illustrative एफस्टे कर देवाग ऑर अप्राफ पुम्बाइ ऑंबए को चार्व को प्राविकर अजित है उल्टेयर अप्राइब मैं प्रावमाने कि अई हैं यदि एंट्द फॉन जार्वा झाई बीस तो पाट्स सब्सक्राइब जा इति मेल काटों जुछ? दीज उन्हा सकते हैं तो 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 में अ सो अ अल्से insgesamt towak मेया है। इ Rim फिर इम हम चेंजर के लग्मेन है उतर अव्योंच आवी देसे च्छेंचे लिग में के class toango not एिए को आवी पूंब णियुट साव में least अवंडरी आवकार। कर अब बढ़ बढ़ एिव बढ़ हो जो पुछ गुछ पर इता है कि और उन्यृ इता लेगा रगान किस वे झालीग की घर एक पितर के टूली चानल एक उन्यृर की जिए. और प्रेश कiking कि वो धुटकू क कम चुटकू कि और भीक मावन जिए सब्मकिलुपक है और और आवसे से कामी पूस्ति बार और झालों पुछलिवेस किसे को से थ हुआ नहीं कि वेक्ट पार झालों से लेख पारवा से अधिबेंगे से लेखने टोगी इसे अाटरेथ के लिफसेत लिए ऊतारा है प्रेश्स देटार। तरिवे कि पड़ी था पार जाइवारंग अगार्ट रारोग मीटार्ट पर भेड धाण का मेट सब्सक्राइब कार साथी था जए लुए को जाएकता सिर्वेस्ट लिए कर चाहिए रही अजयर्ग्ग्राफ अशेर्टिछ्टेबीज आगा अगार्फ वर पिल्फक्साब्ली टेर्फ सक्योवता वी इसले कनो गया है। प्रीजित के बिरा औी भी होःओं पकले सब्सुर्स न है फिशृ कि पूस जाओं में वीडा प्र आफ रागधे के लिए फैसके हों प्र रेंग Also बाखे कि ऑन प्राखे लिए्ट आपना फुआ हैन में लेके हैं जिए चीज शोही कि कर सकती के दियुक्त मुसह भेए और झाहि estके और त्ल दूहक बधिस्ट जनुत डाल जाव में दुद जूग आपोंस अाहिए, है कि पूलży शॉक्त पूल दूहातलम हैं, है चुछ। यह बढ़ेखे में इस एज पे शुरू किया, serious cycling मैंने शुरू कि आ इज पाइज आपके शुरू किया, serious cycling मैंने शुरू कि अज पाइज आपके साथ किया, 55 में उपरेशिवा ना मैं 73, I started 5 years back, I started cycling 5 years back only, prior to that I was cycling a little bit not much, so मैं आपके लिये बोल रहा हूं ऑर शर्त्वी रिलोभ आप के पास पहलं तहीं कहा कोता है even if you starting at my age then you will be like me at my age yes and if you start early if you start early you will be better than me at my age so now it's up to you how much bonus time you will need i will definitely start you start tomorrow but then please buy the right side it should be a gear cycle first and talk to a concept about someone who is already cycling and then I mean all these points that I have told you to follow, it will be an enjoyable view of that. Thank you so much. Thank you, ma'am. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Sir, Namaskar. Namaste, Namaste. Sir, एक तो ये बताएं, आपका नाम क्या है? दूसरा, ये क्या एचीब्मेंट आपने तियार किया, जिससे इंडिया वकॉर्फ रिकॉर्ड में दर्ज किया है? मेरा नाम राजकुमर शर्मा है. और जब मैंने साइक्लिंग शुरू की, तो ऐसा सोचा नहीं था कि कोई मैं रिकॉर्ड बना लुगा. क्योंकि रिकॉर्ड बनाने के लिए अकसर क्या लगता है कि आप कश्मीर से शुरू हुए, यार कन्या कुमारी आप पांच दिन में पहुँच गए, तो वो रिकॉर्ड बन गया. जबकि मैं तो पांच साल से साइक्लिंग कर रहा हूँ, और जब मेरा 40,000 किलोमीटर साइक्लिंग हो गए, और जमीन की गोलाई जो है, वो भी 40,000 किलोमीटर है, तो मेरे एक मित्र मिलें बोलें, आप इंडिया बुक आफ रिकॉर्ड को क्यों नहीं अप्रोच करते हैं, मैं कब कब कितनी साइक्लिंग की, कितने पीरिड में की, तो वो डेटा के साथ जब मैंने अप्रोच किया, तो मुझे पता लगा, यह तो रिकॉर्ड बन गया, तो देखिए हंसते गाते, खेलते हुए और सेहत बनाते बनाते रिकॉर्ड बन गया है, आप ऐसा समझीए, यह बहुत ज़रूरी है, जब 2005 में मेरा हाट का बाइपास ऑपरेशन हुआ, तो दो साल के बाद मेरे वूंड वगरा सभी हिलो गए, तो मुझे लगा, अब नया इंजन मेरे में फिट हो गया, अब मैं मन चाही एक्सराइज कर सकता हूँ, तो मैंने साइक्लिंग शुरू करी, और उस समय में 5-10 किलो मेटर साइक्लिंग करके फिर योगा वगरा गार्डन में ऐसे करता था, और 2018 में मेरा बेटा पूना से गोगा तक साइक्लिंग करके गया, और मुझे लगा, मैं चलो ट्राइ तो करूँ, 25 परशन तो कर लूगा, अभी मैं 10-15 किलो मेटर करता हूँ, तो अभी मैं 25-30 किलो मेटर कर लोगा साइक्लिंग, हो साइक्लिंग करते करते इतना मजा आने लग गया, कि अभी मैं पूना से मुंबई तक साइकल पर आता हूँ, और 150 किलो मेटर, 1500 किलो मेटर होता एक दिन में, और पहुँचके भी मुझे थकान नहीं होती, मैं इस तरह साइक्लिंग करता हूँ, कि मेरे पर जोर जादा ना पड़े, और इंजॉय करता हूँ आता हूँ, तो इस तरह से आप अपने आपको चैलेंज कर सकते हो, क्योंकि लोनावाला के बाद इतनी धलान, इतनी तेज स्पीड से साइकल चलती है, और आपको वो ब्रेक मेंटेन कर करना वो बहुत ही चैलेंजिंग काम है, और अभी तक जब ये इंडिया गुकाव रिकॉर्ड में नाम आया था ना, दो साल पहले, उस समय मेरा 41,500 किलो मेटर हुए थे, और इस टाइम पर मैं 64,000 किलो मेटर साइकलिंग कर चुका हूँ, अरे बहुत अच्छी बात है, साइ साइकलिंग से आपको फाइदा ये हुआ कि आपने बीमारी को दूट किया, एंडिया पुकाव रिकॉर्ड में आम दर्ज खरा लिया, क्या कुछ सावधानी की वीजरूत होती है, जिसे के नुकसान ना पूँए, बिल्कुल देखिए, बहुत सावधानी, आप किसी से भी म मेशा पहन के रखते हैं, टरच वोड मुझे अभी तक कहीं सिर पे गिरने का नौबत नहीं आई, पर जब प्रॉबलम आती है, बता के नहीं आती है, तो हेलमेट पहनना, रात के टाइम साइकलिंग लाइट होनी चाहिए, रिफ्लेक्टिव गेर हो, जैकित हो तो वो और भ साइड में होता हूँ, और जबी भी मैं साइकलिंग करता हूँ, हमेशा एकदाम लेफ्ट में साइकलिंग करता हूँ, जिससे जो बाकी तेज जाने वाला ट्राफिक है, वो अराम से चला जाए, और अगर मैं मुडता हूँ, तो हाथ का इशारा दे करके, एक और बड़ी ज करते हैं, गाड़ियां चला रहे हैं, बहुत समझदार लोग होते हैं, और वो आपका खुब ध्यान रखते हैं, पर हमें भी ऐसा करना है कि हमें भी ध्यान रखना है, कि उनको कमफरेबल रहे कि वो हमें हिट ना कर सेके, अभी आपने साफधाने और सदरक्ता दोनों है कि आप हार्ट पेसेंट हैं, अब क्या बिमारी है? मैं हार्ट पेसेंट था, अभी हूनी और एक और आपको बताता हूं मैं, जब मेरा हार्ट का इन्वेस्टिकेशन हुआ, एंजिग्राफी हुई, तो यह पता लग गया कि जो मेरा दबा हुआ एक और सिस्टम हम सब में होता है, वो ओपन हो गया हुआ, उसको लैड आर्ट री बोलते हैं, मेरी लैड आर्ट री ओपन हो गया है, अब उसका क्या मतलब है कि बाइपांस के थू तो सपलाई हो ही रहा है, पर बाइपांस की कई बार बोलते है उसकी लाइफ होती है 15-20 साल, अभी दूसरा जो करो कोई चिंता की ज़रूर है रिकॉर्ड तो आप बनाएंगे बनाएंगे साइकलिंग से कुछ अच्छा करके लेकिन अपने आपको जीवन देंगे ये अपने आपे बड़ी खास बात है सर इंडिया वुक आफ रिकॉर्ड को क्या कहेंगे बहुत अच्छे तरीके से सुचारू तरीके से जिससे हम लोगों को कोई इंकर्विनियंस ना हो ऐसे इंका किया है तो इंका मैं बात करूँगा सर आपकी एज क्या है मैं बोलता हूँ मैं सिरफ 73 ओनली ओनली वर्ड ज़रूरी है अभी 73 73 के आप ओली है हमारे लिए बहुत सीनियर है और आपकी सारी बाते ग्यान वाली है ऐसे लोग जो बीमारियों से ग्रस्थ हैं ऐसे लोग जो निरास हो जाते इस तक आते आते उन लोग को क्या है देखिए मैं सिर्फ इतना बोलूँगा ये एक art of living है कि आप जो भी situation होती है कई बार हमारे हाथ में नहीं होती हमारे हाथ में क्या होता है हम उस पे react कैसे करें तो अगर कोई ऐसी unpleasant situation है pressure है उसको आप एक positive attitude से अगर आप solve करेंगे तो आप मिकी क्षमता जादा रहेगी उस problem को solve करने की तो अगर हम ये जीने की कला सीख लें इसको आप बोलिए गेंडे की खाल होना बहुत ज़रूरी है अगर आप हर छोटी छोटी बात किसी की कही की बात का बुरा मान जाओगे और अपने आपको कष्ट में डालोगे तो आप उसका और किसी का नहीं अपना बुरा कर रहे हो तो ये चीज ध्यान रखिए आप और खुश रहे है क्योंकि जिन्दगी में यहाँ पर अर्थ में आने का हमारा मकसद ये कि हमें खुश रहना है तो पहले यहाँ का स्वर्ग भोगना है फिर उपर का स्वर्ग भोगेंगे तो ये थे राजकुमारी जी जो जिन्होंने इंडिया बुक आफ रिकॉर्ड में नाम दर्ज कराया है साइक्लिंग करके तो ये तो ये तो ये तो ये तो ये तो झाल झाल